नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स साढ़े सत्रह सौ पोस्टों पर जो ये फायरमैन और ट्रेडमैन की भर्ती आई है, आज की इस वीडियो के अंदर आपको पूरा लाइव दिखा रहा हूं मैं। एडमिट कार्ड कब आएगा, एडमिट कार्ड किस किस का आएगा, कितने दिन पहले एडमिट कार्ड आएगा और एडमिट कार्ड आने के बाद Physical कब आएगा, एडमिट कार्ड जब आएगा मैसेज पे आएगा, कहाँ पे आएगा, ईमेल पे आएगा, वेबसाइट के अंदर आएगा, ठीक है। कितने परसेंट बच्चों को Physical के लिए बुलाया जाएगा और Physical के बाद कितने बच्चे रिटर्न को दे पाएंगे, ज्वाइनिंग कब होगी, सभी कंप्लीट इंफॉर्मेशन इस वीडियो के अंदर देने वाला हूं। चैनल अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो बच्चों जल्दी से जाइए, देरी किस बात की, चैनल को जल्दी से जाइए सब्सक्राइब कर लें। आज बहुत महत्वपूर्ण और बहुत ज्ञानवर्धक वीडियो रहने वाली है आर्मी भाइयों के लिए। जैसा कि मैं आपको बता दूं, आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स क्या होता है, पहले ये चीज समझिए। आर्मी ऑर्डिनेंस कॉर्प्स में देखिए सम, आपको यहाँ पर आर्मी के जो भी कैंप होते हैं, अब सपोज that जैसे ट्रेडमैन पोस्ट है, ट्रेडमैन पोस्ट वाली और फायरमैन में, फायरमैन के अंदर जो Physical रहता है, Physical के अंदर आपका वेट मेनली जो है आपका वेट उठाने का रहता है, 63 केजी का वेट है। क्यों आपको Physical के अंदर क्यों बुलवाया जा रहा है, क्यों ये वेट उठाया जा रहा है, इसके पीछे भी लॉजिक है, क्योंकि आपकी जो पोस्ट होगी वो वर्क के एबिलिटी के अकॉर्डिंग आपको मिलने वाली है। That is the point first. Second point is tradesman. Tradesman में 48 केजी है, ट्रेडमैन में थोड़ा हल्का काम है, फायरमैन का थोड़ा हैवी वर्क है। चलो ये तो थोड़ा सा जॉब प्रोफाइल के बारे में था। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड किस किस बच्चे का निकलने वाला है। क्या 19 लाख जो आवेदन पत्र भरे गए हैं इन सभी का एडमिट कार्ड आएगा? देखिए बच्चों, Physical के लिए, Physical के लिए सारे बच्चों को बुलाया जाएगा, ऐसा कोई भी बच्चा नहीं छूटेगा। बस शर्त ये होनी चाहिए कि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो, आपका फॉर्म सबमिटेड हो, क्योंकि अभी कुछ कुछ बच्चों का टाइम लग रहा है। बच-, मेरे को मैसेज आए थे कि बोले सर कि मेरा अभी सबमिटेड नहीं है, पेंडिंग दिखा रहा है। तो देखिए बच्चों, घबराना नहीं है, 19 लाख आवेदन भरे गए हैं, समय होता है, समय लगता है, समझे बात को, समझिए पूरा। भारत की सारी भर्तियों की जानकारी हम आपको एक एक करके बताते हैं, पूरे ज्ञान के साथ, पूरे तरीके के साथ, पूरे तर्क के साथ। तो अब समझना है मेन हमें क्या, एडमिट कार्ड कब आएगा, ठीक है। बहुत सारे जगहों पे मैं उस चैनल का नाम नहीं लूंगा, थंबनेल में डाल देते हैं मैसेज आना शुरू। अरे कहाँ मैसेज आ रहा है भाई, बेवकूफ बनाया जाता है क्या? कुछ भी बोल दोगे मैसेज आ गया।
मैं बता देता हूं बच्चों आपको, 10 से 15 मार्च के बीच में एडमिट कार्ड का नोटिस जो है जारी हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि हमारी बात होती रहती है आर्मी ऑर्डिनेंस में भी, एक्चुअली हमारे काफ़ी सारे लिंक रहते हैं, हम जिसके थ्रू आपके लिए इंफॉर्मेशन पकड़ के लाते हैं, ठीक है ना, ढूंढ के लाते हैं। तो ठीक है, चैनल भी सब्सक्राइब कर लिया करें, इतना सपोर्ट करते हैं, ठीक है। आप, आपका बड़ा भाई आपके लिए इतना सपोर्ट करता है, हमें भी थोड़ा सपोर्ट करा करें, ठीक है। अब बात करते हैं एडमिट कार्ड, तो चलो ये एडमिट कार्ड की बात हो गई। Physical में, Physical ग्राउंड में होगा, कहाँ होगा? देखो बच्चों, इसका जो Physical होता है, अब जैसे आईटीबीपी हो गया, बीएसएफ हो गया, इनके, इनके जो Physical है इनके कैंप में होते हैं। जैसे आईटीबीपी का कैंप हो गया, कहीं भी पर्टिकुलर स्टेट के अंदर होता है, तो उनके आईटीबीपी के एरिया में वो होता है। अब इनका Physical ग्राउंड में, जहां तक लग रहा है इस बार ग्राउंड में आर्मी ऑर्डिनेंस का Physical होने वाला है, क्योंकि ज़्यादातर Physical ऑन द रोड पे भी होते हैं आपके, ठीक है, मतलब एक्सटर्नल वेज में होते हैं, ठीक है। तो एडमिट कार्ड को मैं बता दिया हूं बच्चों, एडमिट कार्ड 10 से 15 के बीच में आपको देखने को मिलना शुरू हो जाएगा और एडमिट कार्ड आपको ईमेल और मैसेज के माध्यम से आएगा। मैं ये नहीं बताऊंगा कि आज ही आ गया है, मतलब आज ही मैसेज आएगा, ठीक है, इस तरीके से नहीं। अब बात करेंगे कि Physical में, याद रखेंगे मेरे प्यारे बच्चों, Physical के बाद 1,35,000 बच्चों को, ध्यान से सुनना, 1,35,000 बच्चों को रिटर्न के लिए बैठाया जाएगा, समझे? मतलब इम्तिहान देने के लिए जब आपकी शारीरिक दक्षता परीक्षण, जो आपकी परीक्षा है, जब वो संपन्न हो जाएगी, उसके बाद आपको रिटर्न के लिए 1,35,000 बच्चों को बिठाया जाएगा। अब आप बोलेंगे कि सर 19 लाख पोस्ट है, अब उसमें से, उसमें से अगर 10 लाख का Physical होता है या सिलेक्शन होता है, तो भाई वो तो रेशियो के अकॉर्डिंग उन्होंने वन रेशियो सेवेंटी फाइव बता दिया है कि एक पिछहत्तर के रेशियो में, यानी 75 रेशियो। अगर मैं पोस्ट का 75 गुना करता हूं या 75 टाइम्स करता हूं तो 1,35,000 इसका आंसर निकलता है। तो यानी कि इतने कैंडिडेट को रिटर्न में बैठने का मौका मिलने वाला है। ध्यान से समझना, एक एक करके बारीकी से समझा रहा हूं चीजों को। अब उसके बाद क्या होगा, रिटर्न का जब रिजल्ट आएगा, कट ऑफ वगैरह आपकी बनेगी इसकी, ठीक है, कट ऑफ दो निकलेगी, एक आपकी, एक आपकी नॉर्मल कट ऑफ जो कि Physical रिटर्न की निकलती है, एक फाइनल कट ऑफ जब आपकी मेडिकल वगैरह जो होता है इसकी स्टैंडर्ड है अपने को, ठीक है। तो इस तरीके से आपका यहाँ पे सारी चीज़ होने वाली है। I hope मैंने आपको प्रॉपर और पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर दे दी है। जॉब प्रोफाइल के बारे में भी मैंने बता दिया आपको कि इसका वर्क थोड़ा हैवी रहता है, ठीक है, आपकी Physical एफिशिएंसी अच्छी होनी चाहिए। और हाँ, जो बच्चा Physical की तैयारी नहीं कर रहा है, ठीक है, वो Physical देने बिल्कुल ना जाए, क्योंकि इसका Physical बहुत हार्ड होता है। आपको क्या लग रहा है अब 200 मीटर दौड़ जाएगा, दौड़ जाएगा 200 मीटर, और वो भी तिरसठ केजी के वेट के साथ। तो बेटा जब खाली हाथ, जब रिक्त, जब रिक्त होते हो आप, खाली होते हो, तो भी आपको दौड़ते दौड़ते सांस लग जाती है। 63 केजी का वेट पता है कितना होता है? बहुत होता है। अब कोई पर्सन खुद 60 केजी का है, 63 का वेट उठा रहा है, तो क्या होगा उसका, सोचिए। वो तो ऐसे हो गया ना कि शिशु के कंधे पर सीमेंट का कट्टा लाद दिया, वो तो वही बात हो गई। तो इस तरीके से बोल रहा हूँ, खुद को घोड़ा और खच्चर बना दो, खुद को घोड़ा गाड़ी बना दो, जिससे कि आपको भार उठाने के लिए कोई प्रॉब्लम ना आए। अच्छे न्यूट्रिशंस का यूजेस करें, फायदा हो, जिससे आपके बॉडी को, आपके सेल्स, देखिए जब आप रनिंग करते हैं तो आपके सेल्स क्या है, टूटते हैं। जब वो टूटते हैं आपकी जो सेल्स होते हैं, कोशिकाएं, तो वो नए सेल्स का निर्माण भी करते रहते हैं। उसके लिए आपको बेटा सही से न्यूट्रिशंस लेना चाहिए, जैसे कि सैलेड्स हो गया, आप ग्रीन वेजिटेबल्स का, क्योंकि उसमें विटामिन के, विटामिन ई, बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। ग्रीन जो मतलब वेजिटेबल है, आप उस चीज़ का वो करें। चावल कम से कम खाएं, क्योंकि रनिंग के टाइम में बहुत से बच्चे गड़बड़ कर देते हैं कि वो चावल खा लेते हैं। चावल खाने से क्या होता है, दिक्कत हो जाती है, आपकी रनिंग नहीं हो पाती है, ठीक है। स्टेमिना को अगर इंक्रीज करना है, गन्ने का जूस, बनाना, हरी सब्जियां, सैलेड्स वगैरह, मूली, गाजर, चुकंदर, ठीक है, बेर, ऐसी चीज़ों को खाया करें, जिससे कि आपकी लेमन हो गया, लेमन जूस पी के जाएं, जिससे कि आप क्या है, आपकी बॉडी जो है डिटॉक्सीफाई हो, ठीक है। तो मैंने आपको पूरी ए टू जेड बा-, बारीकी से समझा दी है पूरी इस वीडियो के अंदर, ठीक है। बाकी बच्चों वीडियो अच्छी लगी है तो अपने छोटे भाई को, बड़े भाई को, अपने गुरु को प्यार दें, सपोर्ट दें, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि हम आपको हर पल सही जानकारी दें, ठीक है। तो वीडियो में इतना ही बच्चों, वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप देख रहे हैं Sarkari Prudence 37, इंडिया का नंबर 1 यूट्यूब चैनल। जय हिंद।